सारी गाएं पूछ उठाकर अपने बच्छों के परती आकर्शेतों के ऐसे भागी ना चोट का डर ना गिरने का डर ना कुछ और वहाँ पहुंचने के बाद अपने बच्छों को चाटने लगी दूद निकलने लगा पिलाने लगी दूद पलराम जी ये दिकर हैरान कि आजी क्या हो रहा है पलराम जी क्या है